Hi, welcome back to this channel. आज मैं शेयर कर रही हूँ बच्चों के लिए कोल्ड एंड कफ होने पर बहुत एक इफ़ेक्टिव होम रेमेडी। इसके लिए मैंने आधी कटोरी सरसों का तेल लिया है। यहाँ जो तेल की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हो अपनी नीड के हिसाब से, कि आप इसे बना करके स्टोर करना चाहते हो तो आप वो भी कर सकते हो। तो इसमें मैं अब यहाँ डालूँगी दो कलियाँ लहसुन की और उसके साथ वन फोर्थ चम्मच अजवाइन। यहाँ आपको ये ध्यान रखना है कि तेल बहुत ज़्यादा गर्म ना हो, क्योंकि ऐसा करने पे क्या होगा कि लहसुन डालते ही वो एकदम से काला पड़ जाएगा। तो यहाँ पे जब तेल हल्का गर्म था तभी मैंने लहसुन और अजवाइन डाल दिया था कि लहसुन और अजवाइन तेल में थोड़ी देर पक जाए अच्छे से, कि उसका जो असर है, गर्माहट है, वो तेल में आ जाए। क्योंकि आप ज़्यादा गर्म तेल में अगर लहसुन डालोगे या अजवाइन डालोगे तो वो डालते ही एकदम से काला पड़ जाएगा, तो वो जल जाएगा, तो जो तेल है हमारा उतना असरदार नहीं रहेगा। तो लहसुन को यहाँ पे हमें गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। यहाँ पे मैंने गैस को, फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है। तो अब आप ये देख सकते हो कि जो लहसुन का कलर है वो डार्क ब्राउन या गोल्डन ब्राउन आप कह सकते हो। तो इसको मैं यहाँ ठंडा होने दूँगी और उसके बाद मैं छलनी से इसको छान के रख लूँगी। तो ये आपको जब हल्का गुनगुना रह जाए तब आपको बच्चे के चेस्ट पे, बैक पे, पैर के तलवों पे, गले पे या आप बच्चों के लगा सकते हो। और जब बच्चे को बच्चा जब सो जाए, अगर छोटा बच्चा है तो बच्चा सो जाए आप तब लगाओ कि इसका मतलब यह है कि बच्चा कवर रहे ये लगाने के बाद, क्योंकि जब बच्चा कवर रहेगा ये लगाने के बाद तो इसकी जो गर्माहट है वो बच्चे की बॉडी में जाएगी और बच्चे को इसमें कंजेशन में भी बहुत आराम मिलता है। जो कफ है बच्चे का, मतलब जैसे रात में जब बच्चे सोते हैं ना तो नाक बंद हो जाता है या गले में बच्चों के दर्द होता है, तो इससे बहुत आराम मिलता है। और एक और चीज़ आपको यहाँ ध्यान रखनी है कि इस तेल से मसाज करने के बाद आपको बच्चे को नहलाना नहीं है, क्योंकि इस तेल से जो गर्माहट आती है उसके बाद आप बच्चे को नहलाओगे तो वो गर्म सर्द थोड़ा हो सकता है बच्चे को। इसलिए ये तेल तभी आप यूज़ करो जब बच्चा सोने जा रहा है, तो उसका आप उसके बैक पे, चेस्ट पे, पैरों के तलवों पे, गले पे आप लगा सकते हो ये तेल। होप ये रेमेडी आप सबके लिए हेल्पफुल है कि जैसे अब सर्दियाँ आ गई हैं तो बच्चों में ये कंजेशन की प्रॉब्लम बहुत जल्दी जल्दी हो जाती है बच्चों को। तो ये रेमेडी आप ज़रूर ट्राई कीजिए और कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइए और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you for watching.